Hello everyone, welcome to Breaktime Classes. इस वीडियो में हम जो जनसंख्या और नगरीकरण वाला जो टॉपिक है उसको कंप्लीट कवर करेंगे। यहीं से सभी क्वेश्चन हो जाएंगे, भारत के भी और उत्तर प्रदेश से संबंधित जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं जनगणना के, वो सब यहीं से हो जाएंगे। और इसमें जो है हम 2021 वाला डेटा नहीं कवर कर रहे हैं, 2011 वाला डेटा कवर कर रहे हैं। 2021 का अभी कोई डेटा रिलीज़ नहीं किया गया है कोरोना वगैरह की वजह से, तो ये 2011 का ही डेटा रहेगा पूरा। इसके अलावा एक रिपोर्ट जो हाल में आई थी उनसे भी कुछ चीज़ें यहाँ पे ली गई। इसके अलावा सभी नोट्स वगैरह, जितने भी सब्जेक्ट वाइज नोट्स हैं, पीवाईक्यू वगैरह या जो टेस्ट वगैरह हैं, उसको सबको ज्वाइन करने के लिए ये जो नंबर दिया है इस पर WhatsApp करके आप R O R O group details जैसे मैसेज करेंगे, पूरी डिटेल आपको भेज दी जाएगी। इसके अलावा एक group UPPCS plus R O ARO combined group भी है, उसको ज्वाइन करना चाहे तो उसको भी कर सकते हैं। सब कुछ यहीं पर मिल जाएगा, जो टेस्ट भी हैं या फिर जो भी नोट्स वगैरह हैं, ये सभी चीज़ें उसमें मिलेंगी। चलिए शुरू करेंगे।
सबसे पहले सर्वप्रथम जनगणना कब हुई थी विश्व की? तो स्वीडन में हुई थी सत्रह सौ उनचास में, 1749 में सबसे पहली बार विश्व में जनगणना हुई थी स्वीडन में। और पहली बार दशकीय जनगणना कहाँ पे हुई थी विश्व में? तो अमेरिका में हुई थी 1790 में। भारत में सबसे पहले जनगणना 1872 में हुई थी और इस टाइम पे गवर्नर कौन था? तो लॉर्ड मेयो के टाइम पे, लॉर्ड मेयो के टाइम पे पहली जनगणना 1872 में। फिर पहली भारत में दशकीय जनगणना कब हुई थी? तो 1881 में लॉर्ड रिपन के टाइम पे। अब इसमें एक चीज़ पूछा जा सकता है कि पहली जब दशकीय जनगणना हुई थी इस टाइम पे जनगणना आयुक्त कौन थे? तो W C Plowden, W C Plowden इस टाइम पे जनगणना आयुक्त थे। इसको एक क्वेश्चन जो पूछा जाता है कि महान विभाजक या फिर ग्रेट डिवाइड ईयर किसको कहा जाता है? तो 1921 को कहते हैं, क्योंकि दो हज़ार, उन्नीस सौ ग्यारह और 1921 के बीच में जनसंख्या में वृद्धि न्यूनतम रही थी। पहली बार वृद्धि जो है न्यूनतम रही थी, उसके बाद से लगातार बढ़ती ही जा रही है, तो ये थी minus zero point three one percent, इसीलिए इसको महान विभाजक वर्ष कहा गया है 1921 को। अब 2011 की जनगणना का अगर क्रम पूछा जाए कौन सा ये क्रम था, तो 15वीं जनगणना थी। और आज़ादी के बाद की बात करी जाए तो ये 7वीं जनगणना थी। आज़ादी के बाद ही हमारी 7वीं जनगणना थी 2011 वाली। जनगणना संबंधी जो अनुच्छेद है वो आर्टिकल नंबर 246 है, उसके तहत आर्टिकल नंबर 246 के तहत इसको संघीय विषय में रखा गया है, जो केंद्र सूची का विषय होता है उसमें इसको रखा गया है। और अगर अनुसूची की बात करें तो 7वीं अनुसूची के तहत आएगा, क्रमांक की बात करें तो क्रमांक 49 आएगा। लेकिन अगर बात की जाए जनसंख्या नियंत्रण की तो वो समवर्ती सूची में है। यहाँ पे अगर जनगणना की बात करी जा रही है तो संघीय सूची में आएगा और जनसंख्या नियंत्रण की बात करी जाएगी, परिवार नियोजन की बात करी जाएगी तो वो समवर्ती सूची में आएगा। अब एक अधिनियम आया था 1948 में, जो कि जनगणना अधिनियम 1948, और ये किसके द्वारा पेश किया गया था? तो सरदार वल्लभ भाई पटेल जी के द्वारा इसको पेश किया गया था। हमारा जनगणना करने के लिए जो मंत्रालय जिम्मेदार है वो कौन सा मंत्रालय है? तो गृह मंत्रालय। गृह मंत्रालय का महारजिस्ट्रार और जनगणना आयुक्त कार्यालय जो होता है वही जनगणना कराता है।
अब हम वैसे तो हमारी जनगणना अठारह सौ अठारह सौ बहत्तर में हुई थी पहली बार, लेकिन उससे भी पहले इलाहाबाद और बनारस में जनगणना कराई जा चुकी थी। जेम्स प्रिंसेप ने ये जनगणना कराई थी इलाहाबाद में 1824 में और बनारस में अठारह सौ सत्ताईस अट्ठाईस में जनगणना हुई थी। तो दो शहर यहाँ पे याद रखने हैं, इलाहाबाद और बनारस। अगर स्टेटमेंट आ जाए तो इस तरह से पूछा जा सकता है। ये हमारे सिलेबस में है ये टॉपिक और 2011 के बाद अभी तक कोई जनगणना नहीं हुई है, तो उल्टे सीधे क्वेश्चन भी ऐसे स्टेटमेंट वाइज आ सकते हैं। तो मैंने सभी चीज़ें इसमें कवर कर ली हैं। प्रमुख घटनाएं जो हुई थी जनगणना के जनगणना के बारे में जो इंपॉर्टेंट हैं, तो अठारह सौ इक्यासी में जो जनगणना हुई थी इसमें क्या क्या शामिल किया गया था, तो पूरा ब्रिटिश भारत शामिल था जब पहली जनगणना हुई थी, तो पहली दस की जनगणना, और इसमें कश्मीर शामिल नहीं था, फ्रेंच वाले जो उपनिवेश थे वो शामिल नहीं थे, पुर्तगाली उपनिवेश इसमें शामिल नहीं थे, बाकी सभी चीज़ें थी कश्मीर, फ्रेंच और पुर्तगाली उपनिवेश को छोड़कर। फिर उन अठारह सौ इक्यानबे में जब जनगणना हुई तो इसमें वर्तमान जो वर्मा है यानी म्यांमार का ऊपरी हिस्सा इसमें शामिल था, कश्मीर भी इसमें शामिल था, सिक्किम को भी इसमें शामिल किया गया था। तो इक्यानबे वाली में वर्मा को भी शामिल किया गया था। इस तरह से स्टेटमेंट बन सकता है। 1901 की जनगणना में बलूचिस्तान भी शामिल था, पूरा वर्मा शामिल था, अभी तक केवल उत्तरी हिस्सा शामिल था, ऊपरी हिस्सा, अब पूरा वर्मा को शामिल कर लिया गया था 1901 की जनगणना में। अंडमान निकोबार इसमें शामिल था, कश्मीर भी इसमें शामिल था, तो 1901 में सब कुछ शामिल कर लिया गया था 1901। फिर 1921 की जनगणना क्यों इंपॉर्टेंट है, इसमें जो है दशकीय वृद्धि में गिरावट आई थी, जो भी हमने देखा था महान विभाजक वर्ष इसको कहते हैं, 0.31% की गिरावट इसमें आई थी, इसीलिए तब से ये बढ़ती जा रही है 1921 के बाद से। नेक्स्ट बात करेंगे, अब 1931 की जनगणना भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पे पहली बार जाति आधारित जनगणना हुई थी। 1931 में पहली बार जाति आधारित जनगणना हुई थी और अभी हाल ही में जो बात की जा रही है बिहार में भी पहली बार जा, जाति आधारित जो है जनगणना होगी, लेकिन वैसे बात करें तो 1931 में हुई थी। तब से जो भी आरक्षण के तहत जो भी योजनाएं वगैरह चलाई जाती हैं इसी जनगणना के आधार पर अभी भी चलाई जाती हैं, इसीलिए अब जाति आधारित की बात हो रही है। नेक्स्ट बात करते हैं उन्नीस सौ इक्यावन की जनगणना। ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि उन्नीस सौ सैंतालीस में हमारा देश आज़ाद हुआ था, उसके बाद की ये पहली जनगणना थी, आज़ादी की पहली जनगणना है ये, और इसमें जम्मू कश्मीर शामिल नहीं किया गया था। और ये अगर पूछा जाए इक्यावन वाली जनगणना जो है हमारे कौन से नंबर की जनगणना थी, तो नाइन्थ नंबर की थी। इसमें क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि जब हमारा देश आज़ाद हुआ था उस टाइम पे हमारी साक्षरता कितनी थी, तो इस तरह से भी देखेंगे इसको कि मतलब इक्यावन में हमारी जनगणना हुई थी, उसी टाइम इसको काउंट किया जाएगा तो अट्ठारह परसेंट हमारी उस टाइम पे जनगणना थी। यह पूछा जा सकता है कि आज़ादी के बाद पहली जनगणना में साक्षरता, लिंगानुपात वगैरह कितना था, तो लिंगानुपात था नौ सौ छियालीस, साक्षरता थी एटीन परसेंट, जीवन प्रत्याशा यहाँ पे बहुत कम थी, तो बत्तीस साल केवल जीवन जीवन प्रत्याशा थी। कोई व्यक्ति अगर पैदा होता है उसके बाद कब तक जीवित रहेगा औसतन, वही होती जीवन प्रत्याशा, तो बत्तीस साल थी।
जनसंख्या हमारी थी छत्तीस करोड़ दस लाख अट्ठानवे हज़ार नब्बे। वर्तमान में हमारी जनसंख्या जो है 142 करोड़ पहुंच गई अगर स्टेट वर्ल्ड पॉपुलेशन रिपोर्ट की बात करें तो। नेक्स्ट बात करेंगे दस की वृद्धि उस टाइम पे कितनी हुई थी जब उन्नीस सौ इकतालीस से लेकर उन्नीस सौ इक्यावन के बीच में, इकतालीस से इक्यावन के बीच में 13.5% हमारी दस की वृद्धि हुई। नेक्स्ट बात करेंगे 1971 की जनगणना की, तो ग्यारहवीं जनगणना थी हमारी। सभी इंपॉर्टेंट नहीं है, सभी नहीं देख रहे हैं, इकसठ वाली देखिए हमने छोड़ दिया। इकहत्तर वाली में बात करें तो इस जनगणना में इसी के आधार पर आज भी चुनाव होते हैं। यही जो थी यही वाली जनगणना इकसठ से लेकर इकहत्तर वाला जो दशक था इसमें जनसंख्या में वृद्धि सबसे ज़्यादा हुई थी। तो ये पूछा जाता है सर्वाधिक जनसंख्या वृद्धि किस दशक में हुई थी, इकसठ से इकहत्तर के बीच में 24.80% की वृद्धि हुई थी। उसके बाद इक्यासी की जनगणना जो है, यहाँ पे चुनाव जो होते हैं आज भी उन्नीस सौ इकहत्तर वाली जनगणना से होते हैं। पहले ये केवल 2000 तक, सन 2000 तक कहा गया था कि जो 2000 तक चुनाव होंगे वो उन्नीस सौ इकहत्तर की जनगणना के अनुसार होंगे, लेकिन फिर सन 2000 में अटल बिहारी वाजपेयी जी की सरकार में ही इसको चेंज कर दिया गया था कि 2026 तक जितने भी चुनाव होंगे वो उन्नीस सौ इकहत्तर की जनगणना के अनुसार होंगे। अब उन्नीस सौ इक्यासी की जनगणना की बात करें तो जनसंख्या वृद्धि इसमें कितनी रही थी, तो 24.66% रही थी, इसमें भी ज़्यादा थी लेकिन इसके मुकाबले कम थी। उसके बाद से इक्यासी के बाद से धीरे धीरे जनसंख्या जो है हमारी कम होने लगी थी। जो वृद्धि दर है वो कम होने लगी थी, जनसंख्या तो फिर भी बढ़ रही थी लेकिन वृद्धि दर उसकी कम हो रही थी। उन्नीस सौ इक्यानबे की जनगणना की बात करें तो सात वर्ष से अधिक आयु का बच्चा पढ़ लिख सकता है अगर, तब उसको साक्षर में काउंट किया जाएगा। उन्नीस सौ इक्यानबे के पहले ये चार वर्ष था कि चार वर्ष से कम का बच्चा अगर पढ़ लिख सकता है तो उसको साक्षर बोला जाएगा, तो यही चीज़ इसके लिए जरूरी थी। अब दो हज़ार ग्यारह की जनगणना देखते हैं तो जनगणना आयुक्त हमारे कौन थे दो हज़ार ग्यारह में? सी चंद्रमौली। दो हज़ार ग्यारह में सी चंद्रमौली। वर्तमान में कौन है? तो विवेक जोशी हैं। मैस्कॉट हमारा शुभंकर क्या था? तो प्रगणक शिक्षिका। आदर्श वाक्य था हमारा, हमारी जनगणना हमारा भविष्य। और भारत की जनगणना विश्व में, भारत की जनसंख्या जो है टोटल हमारे विश्व में कितनी है तो 17.5% टोटल वर्ल्ड पॉपुलेशन का इंडिया में 17.5% रहता है 2011 की जनगणना के अनुसार। अगर जब जब क्वेश्चन पूछा जाता है तो उस पर लिखा रहता है कि 2011 की जनगणना के अनुसार, ऐसा ही क्वेश्चन पूछा जाता है, उसमें लिखा रहता है। कुल जनसंख्या हमारी 2011 में कितनी थी तो एक, एक अरब इक्कीस करोड़ लगभग हमारी जनसंख्या थी और अब जो है 142 करोड़ के लगभग पहुंच चुकी है। तो पुरुष जनसंख्या हमारी है 51% और महिला जनसंख्या जो हमारी 48% है। लिंगानुपात है हमारा 943, शिशु लिंगानुपात कितना है 919, टोटल लिंगानुपात 943, शिशु लिंगानुपात 919। ग्रामीण जनसंख्या है 68% और नगरीय जनसंख्या है 31%। ये डेटा बहुत इंपॉर्टेंट है, नगरीय जनसंख्या कितनी है इंडिया की 31%। साक्षरता कितनी है अंतिम आंकड़ों के अनुसार है ये, तो साक्षरता है हमारी टोटल 74%, पुरुषों की ज़्यादा है कितनी है औसतन से ज़्यादा है 82%, महिलाओं की है 65%।
आगे बात करेंगे जनसंख्या घनत्व तो हमारा कितना है, पर वर्ग किलोमीटर कितने लोग रहते हैं, तो तीन सौ बयासी औसतन व्यक्ति रहते हैं पर किलोमीटर, तीन सौ बयासी। धार्मिक जनसंख्या की बात करें तो सबसे ज़्यादा हिंदू होंगे, 79% लगभग हिंदू हैं। मुस्लिम है उसके बाद सेकंड नंबर पे, सबका परसेंटेज नहीं याद रखना, बस क्रम याद रखना है। पहले पे हिंदू आएंगे, सेकंड पे मुस्लिम, उसके बाद पहले सिख ईसाई आएंगे, उसके बाद सिख आएंगे। यहाँ पे इंडिया की अगर धार्मिक जनसंख्या की बात करें तो ईसाई पहले आएंगे, सिख बाद में, और बौद्ध पहले आएंगे, फिर जैन आएंगे। तो ये याद रखना है, पहले हिंदू, फिर मुस्लिम, फिर ईसाई, फिर सिख, फिर बौद्ध, फिर जैन। और 0.2% लोगों ने अपना रिलीजन नहीं बताया, नो रिलीजन कहा। तो ये है धार्मिक जनसंख्या। नेक्स्ट बात करते हैं सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला कौन सा है, तो ठाणे है महाराष्ट्र का, और न्यूनतम जनसंख्या दिबांग घाटी में अरुणाचल प्रदेश में। सर्वाधिक जनसंख्या वाले पांच राज्य कौन कौन से हैं, तो सबसे ज़्यादा जनसंख्या, जनसंख्या उत्तर प्रदेश में है। टोटल भारत की जनसंख्या का 16.51% यूपी में रहता है। सेकंड पे महाराष्ट्र है, थर्ड पे बिहार है, फोर्थ पे है पश्चिम बंगाल और फिफ्थ पे है आंध्र प्रदेश। पहले नंबर पे उत्तर प्रदेश है, दूसरे पे महाराष्ट्र, तीसरे पे बिहार, चौथे पे पश्चिम बंगाल, पांचवें पे आंध्र प्रदेश। नेक्स्ट बात करेंगे सर्वाधिक जनसंख्या वाले केंद्र शासित प्रदेशों में कौन से केंद्र शासित प्रदेश की सबसे ज़्यादा है, तो दिल्ली की। सेकंड पे पुदुचेरी आता है, थर्ड पे आता है चंडीगढ़। सबसे ज़्यादा दिल्ली की जनसंख्या है। न्यूनतम जनसंख्या की बात करें तो सबसे कम जनसंख्या है सिक्किम में, फिर मिजोरम का नंबर आता है, फिर अरुणाचल प्रदेश का। शीर्ष तीन जरूर याद रहने चाहिए, पहले सिक्किम, फिर मिजोरम, फिर अरुणाचल प्रदेश। न्यूनतम जनसंख्या वाले केंद्र शासित प्रदेशों की बात करें तो सबसे कम है लक्षद्वीप में, उसके बाद अंडमान निकोबार का नंबर आएगा, फिर दादर नगर हवेली, दमन दीव। सर्वाधिक दशकीय वृद्धि किस राज्य में हुई है, तो मेघालय में सबसे ज़्यादा दशकीय वृद्धि हुई है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है सबसे ज़्यादा दशकीय वृद्धि कहाँ पर हुई थी 2011 की जनगणना के अनुसार, तो मेघालय में हुई थी 27.9% की वृद्धि। सेकंड पे आता है अरुणाचल प्रदेश, फिर बिहार, मणिपुर और ज-, जम्मू कश्मीर आएगा। सबसे नंबर वन पे वृद्धि में मेघालय आएगा। नेक्स्ट बात करते हैं सर्वाधिक दशकीय वृद्धि वाले केंद्र शासित प्रदेश कौन कौन से हैं, तो दादर नगर हवेली में, हवेली में सबसे ज़्यादा वृद्धि हुई है और यहाँ पे 55% की वृद्धि हुई है। अगर यहाँ पे देखा जाए मेघालय में तो केवल 27% की वृद्धि हुई है, लेकिन दादर नगर हवेली में इससे भी ज़्यादा हुई है। तो अगर केंद्र शासित प्रदेश और राज्यों को दोनों को एक साथ रख दिया जाएगा तो ज़्यादा वृद्धि दादर नगर हवेली में हुई होगी। नेक्स्ट बात करेंगे न्यूनतम दशकीय वृद्धि कहाँ पे हुई है, तो नागालैंड में निगेटिव वृद्धि हुई है zero point eight percent, zero point six, sorry, zero point six percent की यहाँ पर नागालैंड में वृद्धि हुई है। फिर सेकंड पे केरल आएगा, फिर लक्षद्वीप आएगा, फिर अंडमान निकोबार आएगा। आगे बात करेंगे सर्वाधिक लिंगानुपात किस राज्य का है, तो केरल में सबसे ज़्यादा लिंगानुपात है, फिर है पुदुचेरी में, फिर आंध्र प्रदेश में, फिर छत्तीसगढ़ में। नंबर वन पे केरल है। न्यूनतम लिंग लिंगानुपात की बात की जाए तो दमन दीव और दादर नगर हवेली सबसे पहले नंबर पे आएगा। यहाँ पे राज्य और केंद्र शासित प्रदेश एक साथ चल रहे हैं, अगर दोनों को ऑप्शन में रख दिया जाए तो कौन नंबर वन पे रहेगा, तो पहले यहाँ पर सर्वाधिक में केरल नंबर वन रहेगा, न्यूनतम अगर बात की जाए तो दमन दीव नंबर वन रहेगा।
न्यूनतम लिंगानुपात में सेकंड कौन रहेगा? तो सेकंड पे चंडीगढ़, थर्ड पे दिल्ली और फोर्थ पे हरियाणा। सिर्फ राज्य अगर दिए रहेंगे तो न्यूनतम लिंगानुपात कहाँ पे है? हरियाणा में। राज्यों में लिंगानुपात सबसे कम कहाँ है? हरियाणा में, और सबसे ज़्यादा केरल में। नेक्स्ट बात करेंगे सर्वाधिक साक्षरता की, तो साक्षरता में नंबर वन है केरल, फिर है लक्षद्वीप, फिर मिजोरम का नंबर आता है, फिर गोवा का। सबसे ज़्यादा साक्षरता है केरल में, केंद्र शासित प्रदेशों में सबसे ज़्यादा लक्षद्वीप में है। आगे बात करते हैं न्यूनतम साक्षरता कहाँ पे है, तो न्यूनतम है बिहार में, उसके बाद अरुणाचल प्रदेश, फिर राजस्थान, झारखंड, आंध्र प्रदेश आएगा। अगर यहाँ पे छठवें नंबर पे आता है जम्मू कश्मीर, लेकिन केंद्र शासित प्रदेशों की बात की जाएगी तो जम्मू कश्मीर यहाँ पे सबसे पहले आएगा केवल केंद्र शासित प्रदेशों में। सर्वाधिक पुरुष साक्षरता केरल में, सर्वाधिक साक्षरता महिलाओं में, पुरुषों में, टोटल साक्षरता में सब में केरल नंबर वन है, उसके बाद लक्षद्वीप आएगा, फिर मिजोरम। न्यूनतम पुरुष साक्षरता कहाँ है? तो न्यूनतम है बिहार में, वैसे भी न्यूनतम है, महिलाओं पुरुषों सब में न्यूनतम है। उसके बाद अरुणाचल प्रदेश, फिर आंध्र प्रदेश। नेक्स्ट बात करते हैं सर, अधिकतम जो महिला साक्षरता है, ये चीज़ देख लीजिएगा, अधिकतम महिला साक्षरता केरल में है, उसके बाद मिजोरम का नंबर आता है, फिर लक्षद्वीप का। सबसे ज़्यादा साक्षरता में केरल नंबर वन है, फिर मिजोरम है, फिर लक्षद्वीप है। नेक्स्ट बात करेंगे न्यूनतम महिला साक्षरता में बिहार नंबर वन है, फिर राजस्थान, फिर झारखंड, फिर जम्मू कश्मीर। सर्वाधिक साक्षरता वाला जिला कौन सा है? तो सरचिप जिला है मिजोरम का, सरचिप मिजोरम। न्यूनतम साक्षरता वाला जिला जो है वो है अलीराजपुर मध्य प्रदेश का। सर्वाधिक जनघनत्व की बात की जाए, एक किलोमीटर में सबसे ज़्यादा लोग कहाँ पे रहते हैं? तो बिहार में। सेकंड पे आता है पश्चिम बंगाल में, और ये जनघनत्व वाला डेटा इंपॉर्टेंट होता है कि क्रम बिहार, पश्चिम बंगाल, उसके बाद केरल, फिर चौथे नंबर पर उत्तर प्रदेश। पहले बिहार है, फिर पश्चिम बंगाल है, उत्तर प्रदेश से पहले आएगा केरल जन जनघनत्व में, उसके बाद उत्तर प्रदेश आएगा। न्यूनतम जनघनत्व कहाँ पर है? तो अरुणाचल प्रदेश में सबसे कम लोग रहते हैं पर किलोमीटर की बात की जाए तो। फिर मिजोरम का नंबर आएगा, फिर सिक्किम, नागालैंड, उसके बाद हिमाचल प्रदेश। सर्वाधिक ग्रामीण जनसंख्या की बात करें तो सबसे ज़्यादा ग्रामीण जनसंख्या, संख्या की बात की जा रही है यहाँ पर, प्रतिशत की बात नहीं की जा रही है, तो सबसे ज़्यादा जनसंख्या उत्तर प्रदेश में है ग्रामीण वाली, टोटल भी सबसे ज़्यादा है, ग्रामीण वाली भी सबसे ज़्यादा है। और सेकंड पे आता है बिहार, थर्ड पे आता है पश्चिम बंगाल। सर्वाधिक ग्रामीण जनसंख्या प्रतिशत में बात करें, अगर टोटल पॉपुलेशन का कितने परसेंट, सबसे ज़्यादा परसेंट कहाँ पे ग्रामीण रहते हैं, तो हिमाचल प्रदेश में सबसे ज़्यादा प्रतिशत ग्रामीण का है। इसके बाद फिर बिहार का नंबर आता है, फिर असम का। आगे यहाँ पर सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या यानी संख्या के आधार पर बात की जा रही है, सबसे ज़्यादा नगरीय कहाँ पे रहते हैं, शहरी कहाँ रहते हैं, तो ये है महाराष्ट्र। सबसे ज़्यादा शहरी जनसंख्या है महाराष्ट्र में, टोटल पॉपुलेशन की बात की जा रही है। और उसके बाद सेकंड पे आता है उत्तर प्रदेश, थर्ड पे आता है तमिलनाडु। ये क्रम इंपॉर्टेंट है, पहले नंबर पे नगरीय जनसंख्या में महाराष्ट्र आएगा, सेकंड पे आएगा उत्तर प्रदेश, थर्ड पे तमिलनाडु। अब यहीं पे अगर प्रतिशत की बात कर ली जाए, सर्वाधिक नगरीय या फिर शहरी जनसंख्या का प्रतिशत कहाँ पर है, तो टोटल पॉपुलेशन का सर्वाधिक परसेंटेज जो है नगरीय गोवा में रहता है, उसके बाद फिर मिजोरम का नंबर आएगा, फिर तमिलनाडु का।
नेक्स्ट बात करेंगे जो state of world population report 2023 आई है इसके बारे में। तो ये अभी एक दो दिन पहले आई है, लेकिन अगर कुछ पूछ लिया जाए तो देख लेते हैं। संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या कोष द्वारा इसको जारी किया जाता है। रिपोर्ट का शीर्षक जो है 2023 वाली eight billion lives infinite possibilities the case for rights and choice, ये इसकी थीम थी। और 2022 वाली भी अगर थीम पूछ ली जाए तो seeing the unseen the case of action in the neglected crisis of unintended pregnancy, ये 2022 का थीम है। सीइंग the unseen इतना याद रखिए, और ये eight billion eight billion lives. Next बात करते हैं, इस रिपोर्ट के अनुसार भारत की जनसंख्या जो है चीन की जनसंख्या से 2.9 मिलियन अब ज़्यादा हो गई है और ये जो है लगभग जो है 142 करोड़ पहुंच जाएगी जून तक, 142 करोड़ हमारी पॉपुलेशन होगी। और इसने कहा इस रिपोर्ट के अनुसार 0 से 14 साल के जो हमारे यहाँ लोग हैं वो हैं 25% और 10 से 19 साल के जो आयु वर्ग के लोग हैं वो हैं 18%, 15 से 64 आयु वर्ग के लोग हैं 68%। तो सबसे ज़्यादा हमारे यहाँ जवान लोग ही हैं 15 से 64 वाले 68%, और बूढ़ी आबादी बहुत कम है, कम है, पैंसठ साल से ऊपर वाले लोग 7% है। नेक्स्ट बात करेंगे, इसका ये भी मतलब हो सकता है कि हमारी जीवन प्रत्याशा जो है बहुत ख़राब है। नेक्स्ट बात करते हैं, 40 लाख से ऊपर जनसंख्या वाले नगर जो हैं भारत में कितने हैं, 9 हैं 2011 की जनगणना के अनुसार। और इनमें भी जो सबसे ज़्यादा जनसंख्या है तीन में, बृहद मुंबई, दिल्ली और कलकत्ता, इन तीनों नगरों को कहा जाता है मेगा सिटी। तो हमारे यहाँ मेगा सिटी तीन है जहाँ पे 1 करोड़ से भी ज़्यादा आबादी है। 1 करोड़ से ज़्यादा आबादी वाले तीन हमारे यहाँ शहर कौन कौन से हैं, तो बृहद मुंबई है, दिल्ली है और कलकत्ता है। एक लोग व्यक्ति थे माल्थस, ये यूके के व्यक्ति थे, इन्होंने जनसंख्या का सिद्धांत दिया था और इनका एक एसे आया था, निबंध आया था प्रिंसिपल ऑफ पॉपुलेशन, ये सत्रह सौ अट्ठानबे में इनका एसे आया था। इसमें इन्होंने कहा था कि जनसंख्या एक बार बढ़ती जाएगी और खाना ख़त्म हो जाएगा सब, ऐसी जनसंख्या बढ़ाते रहोगे तो। तो ये निराशावादी एक व्यक्ति थे माल्थस। नेक्स्ट बात करेंगे यूपी की जनगणना की 2011 के अनुसार यूपी की जन जनसंख्या कितनी थी, तो उन्नीस करोड़ अट्ठानबे लाख बारह हज़ार तीन सौ इकतालीस जो है टोटल हमारी लगभग बीस करोड़ की जनसंख्या थी 2011 के अनुसार। और भारत की कितने परसेंट है, तो 16.5% टोटल भारत की पॉपुलेशन का यूपी में रहता है। अब यहीं पे बच्चों की बात कर ली जाए तो जीरो से छः आयु वर्ग के जो बच्चे हैं टोटल इंडिया का 15% यूपी में रहता है, बच्चों का 15% और टोटल पॉपुलेशन का 16%। नेक्स्ट बात करेंगे यूपी में, यूपी से अधिक जनसंख्या किन किन देशों की है, तो अगर यूपी को एक देश मान लिया जाए तो केवल भारत की जनसंख्या से ज़्यादा होगी, चीन की, अमेरिका की, इंडोनेशिया की, पाँचवें नंबर पर खुद यूपी आ जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं उत्तर प्रदेश जनसंख्या में पुरुष की जनसंख्या प्रतिशत कितना है, तो बावन परसेंट पुरुष हैं, महिलाएं महिलाएं कितनी हैं, फोर्टी सेवन परसेंट, बावन परसेंट पुरुष और फोर्टी सेवन परसेंट महिलाएं। ग्रामीण जनसंख्या कितनी है हमारी, तो सेवेंटी सेवन परसेंट है। भारत में सबसे ज़्यादा ग्रामीण जनसंख्या उत्तर प्रदेश की है अगर टोटल जनसंख्या की बात की जाए तो। और नगरीय जनसंख्या हमारी कितनी है, तो ट्वेंटी टू परसेंट है, पूरे भारत में द्वितीय, नगरीय जनसंख्या में द्वितीय, पहले नंबर पे महाराष्ट्र आ जाता है। नेक्स्ट बात करेंगे दशकीय जनसंख्या में वृद्धि हमारी कितनी हुई, तो twenty point two three percent की वृद्धि हुई है।
और यूपी की जनसंख्या का घनत्व कितना है तो आठ सौ उनतीस व्यक्ति पर वर्ग किलोमीटर घनत्व है। और भारत का घनत्व कितना है तो तीन सौ बयासी, तीन सौ बयासी भारत का जनघनत्व है और आठ सौ उनतीस जो है यूपी का है, ज़्यादा लोग यहाँ रहते हैं। औसत लिंगानुपात की बात की जाए तो नौ सौ बारह है और पूरे इंडिया का लिंगानुपात है नौ सौ नौ सौ तैंतालीस, नाइन फोर्टी थ्री है और यूपी का है नौ सौ बारह जो कि कम है पूरे इंडिया से। और जीरो से छः आयु वर्ग का जो लिंगानुपात है वो नौ सौ दो है और भारत का नौ सौ उन्नीस है। नेक्स्ट बात करेंगे यूपी में अनुसूचित जाति यानी एससी लिंगानुपात नौ सौ सात है और एसटी का लिंगानुपात नौ सौ इक्यावन है। यहाँ पे एसटी वाला ज़्यादा इसलिए पूछ लिया जाता है कि नॉर्मल से ज़्यादा है एसटी वाला कितना है, नौ सौ इक्यावन। और उत्तर प्रदेश में एससी की बात करें अनुसूचित जाति की, तो टोटल जितनी इंडिया में एससी जन, एससी जातियाँ रहती हैं, अनुसूचित जातियाँ रहती हैं, उसका सोलह दशमलव छः परसेंट सिर्फ यूपी में रहता है। तो सर्वाधिक है ये, सर्वाधिक एससी जातियाँ जो हैं अनुसूचित जाति यूपी में रहती है। और अगर सिर्फ उत्तर प्रदेश की जनसंख्या की बात की जाए तो उसका twenty point six nine percent जो है, जो एससी पॉपुलेशन है यहाँ पर। टोटल उत्तर प्रदेश की पॉपुलेशन का एससी कितना है तो twenty point six nine percent. सबसे ज़्यादा एससी जनसंख्या है सीतापुर में और सबसे कम है बागपत में। अब एसटी पॉपुलेशन की बात करें तो एसटी टोटल इंडिया में जितने रहते हैं उसका one point zero nine percent S T UP में रहते हैं। एसटी उतने नहीं है यूपी में, one point zero nine percent ही है टोटल भारत की एसटी का। और उत्तर प्रदेश की जनसंख्या की बात करें तो जितनी हमारी जनसंख्या है यूपी की उसका zero point six percent S T रहते हैं। सबसे ज़्यादा एसटी यानी अनुसूचित जनजातियाँ सोनभद्र में है और सबसे कम बागपत में है। उत्तर प्रदेश में साक्षरता कितनी है तो सिक्सटी सेवन परसेंट है लगभग साक्षरता। पुरुषों की दस ज़्यादा इससे है सेवेंटी सेवन परसेंट और महिलाओं की इससे दस कम है, कितनी है फिफ्टी सेवन परसेंट। टोटल है सिक्सटी सेवन, पुरुषों की सेवेंटी सेवन, महिलाओं की फिफ्टी सेवन। सर्वाधिक जनसंख्या की बात करें तो सबसे ज़्यादा जनसंख्या प्रयागराज में रहती है। यहाँ पे जिलों की बात की जा रही है, अभी नगरीय जनसंख्या भी आएगी। सबसे ज़्यादा जिले की बात की जाए तो सबसे ज़्यादा जनसंख्या प्रयागराज में है, फिर मुरादाबाद का नंबर आता है, फिर गाजियाबाद का नंबर आता है। प्रयागराज, मुरादाबाद, फिर गाजियाबाद, फिर आजमगढ़, लखनऊ। सीट्स तीन जरूर याद होने चाहिए। नेक्स्ट यहाँ पर न्यूनतम जनसंख्या की बात करें तो सबसे कम है यूपी में महोबा में, उसके बाद चित्रकूट का नंबर आता है, फिर हमीरपुर, श्रावस्ती, फिर ललितपुर। यही ज़्यादा पूछा जाता है, सबसे कम कहाँ पे है, महोबा में। सर्वाधिक जनघनत्व की बात करें तो यूपी में सबसे ज़्यादा जो जनघनत्व है वो गाज़ियाबाद में, उसके बाद वाराणसी का नंबर आता है, फिर लखनऊ, फिर संत रविदास नगर, क्योंकि एरिया कम है तो इसलिए यहाँ पे भी जनसंख्या घनत्व ज़्यादा है, उसके बाद फिर कानपुर नगर। पहले नंबर पे आएगा जनघनत्व में गाज़ियाबाद, फिर बनारस आता है, फिर लखनऊ आता है। नेक्स्ट बात करेंगे न्यूनतम जनघनत्व कहाँ पर है तो सबसे कम जनघनत्व है ललितपुर में, फिर सोनभद्र आता है, फिर हमीरपुर, महोबा, चित्रकूट। सबसे कम जनघनत्व ललितपुर में। सर्वाधिक साक्षरता कहाँ पर है तो गौतम बुद्ध नगर पे, सेकंड पे आता है कानपुर नगर, फिर औरैया, इटावा। सबसे ज़्यादा साक्षरता गौतम बुद्ध नगर, सेकंड पे कानपुर।
न्यूनतम साक्षरता की बात करें तो सबसे कम साक्षरता है श्रावस्ती में, उसके बाद बहराइच आता है, फिर बलरामपुर। सबसे कम साक्षरता है बहराइच में, फिर श्रावस्ती में, उसके बाद बहराइच में। नेक्स्ट बात करेंगे सर्वाधिक महिला साक्षरता कहाँ है, तो सबसे ज़्यादा महिला साक्षरता जो है कानपुर में है। सबसे ज़्यादा महिला साक्षरता कानपुर में है, फिर लखनऊ में है, फिर गौतम बुद्ध नगर। ये कई बार पूछा जा चुका है सबसे ज़्यादा महिला साक्षरता वाला। आगे बात करेंगे सर्वाधिक जनसंख्या में वृद्धि जो है दशकीय वृद्धि सबसे ज़्यादा कहाँ पे हुई है, तो गौतम बुद्ध नगर में सबसे ज़्यादा दशकीय वृद्धि, उसके बाद गाजियाबाद, फिर श्रावस्ती, फिर बहराइच आएगा। जो लोग गांव से शहरों की तरफ चले जाते हैं ज़्यादातर नोएडा ही जाते हैं, तो गौतम बुद्ध नगर में ही आता है वो। तो गौतम बुद्ध नगर गाजियाबाद में सबसे ज़्यादा दशकीय वृद्धि हुई है। फिर यहाँ पे श्रावस्ती और बहराइच आएगा। श्रावस्ती में क्योंकि जन साक्षरता कम है इसलिए यहाँ पे भी वृद्धि हुई है, और बहराइच में सेकंड नंबर पे साक्षरता न्यूनतम वाले में, तो इसलिए यहाँ पे ज़्यादा वृद्धि हुई है। नेक्स्ट बात करेंगे न्यूनतम दशकीय वृद्धि की। सबसे कम जनसंख्या वृद्धि कहाँ पर हुई है, तो कानपुर नगर में, उसके बाद हमीरपुर, फिर बागपत। सर्वाधिक लिंगानुपात की बात करें तो सबसे ज़्यादा लिंगानुपात है जौनपुर का, फिर आजमगढ़ का नंबर आता है, फिर देवरिया, फिर प्रतापगढ़, फिर सुल्तानपुर। सबसे ज़्यादा लिंगानुपात जौनपुर में है, सेकंड पे आजमगढ़ आएगा। न्यूनतम लिंगानुपात कहाँ पे है, तो गौतम बुद्ध नगर में न्यूनतम लिंगानुपात है। यहाँ पे जो व्यक्ति लोग जाते हैं ज़्यादातर पुरुष ही जाते हैं, जो पलायन करके जाते हैं उसके बाद वहीं बस जाते हैं। गौतम बुद्ध नगर में न्यूनतम लिंगानुपात है। उसके बाद बागपत आता है, बागपत और हमीरपुर सेम पोजीशन पर है, उसके बाद मथुरा, बांदा, कानपुर। सर्वाधिक और सबसे कम ग्रामीण आबादी कहाँ पर है, तो सबसे ज़्यादा ग्रामीण आबादी जो है वो प्रयागराज में है और सबसे कम ग्रामीण आबादी जो है गौतम बुद्ध नगर में है। सर्वाधिक और सबसे कम शहरी आबादी कहाँ पर है, तो सबसे ज़्यादा शहरी आबादी जो है वो गाजियाबाद में है और सबसे कम शहरी आबादी श्रावस्ती में है। आगे बात करते हैं सर्वाधिक नगरीकरण का प्रतिशत कहाँ पे है, तो सबसे ज़्यादा नगरीकरण हुआ है गाजियाबाद में, सबसे ज़्यादा नगरीकरण गाजियाबाद में। सेकंड पे लखनऊ आएगा, फिर कानपुर आता है। गाजियाबाद, लखनऊ, फिर कानपुर, फिर गौतम बुद्ध नगर, मेरठ वगैरह। आगे बात करेंगे 10 लाख से, ये दोनों चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है। 10 लाख से अधिक आबादी वाले वैधानिक नगरों की बात करें, अगर वैधानिक नगर लिखा रहेगा तो पहले नंबर पर लखनऊ आएगा, फिर कानपुर आएगा, फिर गाजियाबाद, आगरा, मेरठ, वाराणसी और प्रयागराज। 1 2 3 4 5 6 7, केवल 7 10 लाख से आबादी वाले वैधानिक नगर हैं और ये भी सात ही हैं टोटल जो नगरीय संकुल अभी देखेंगे तो 7 जो 10 लाख से ज़्यादा वाले हैं। पहले नंबर पे लखनऊ आएगा, फिर कानपुर आएगा, फिर गाजियाबाद आएगा, फिर आगरा, मेरठ, वाराणसी, प्रयागराज। 10 लाख से अधिक आबादी वाले नगरीय संकुलन की अब बात करेंगे। अभी तक हमने वैधानिक नगर देखे, वैधानिक नगर में लखनऊ पहले आएगा, कानपुर बाद में, और यहाँ पे पहले कानपुर आएगा नगरीय संकुलन में, फिर लखनऊ आएगा, फिर गाजियाबाद, आगरा, वाराणसी, मेरठ और प्रयागराज। अब यूपी में धार्मिक धार्मिक जनगणना की बात करें तो सबसे ज़्यादा तो हिंदू हैं 79.73% और कुल अल्पसंख्यक कितने हैं तो 20.3% अल्पसंख्यक हैं और इनमें मुस्लिम ज़्यादा हैं जो 19.26% है। फिर सिख का नंबर आएगा। अभी हमने इंडिया के बारे में जब देखा था तो ईसाई ज़्यादा थे, सिख कम थे, लेकिन यूपी में सिख ज़्यादा हैं, ईसाई उससे कम है।
और जैसे हमने इंडिया का देखा था बौद्ध ज़्यादा थे, जैन कम थे, तो यहाँ पर यूपी में जैन ज़्यादा हैं, बौद्ध कम है। फिर अन्य में आएगा 0.01%, जिसने कोई धर्म नहीं बताया है वो है 0.29%। आगे बात करेंगे यूपी की 20% से अधिक जो मुस्लिम आबादी वाले ज़िले कितने हैं, तो ये हैं 21%, क्योंकि ये जनसंख्या वाली रिपोर्ट में लिखा था तो इसलिए यहाँ पे मैंने लिखा है। तो 21 जो ज़िले हैं उसमें मुस्लिम आबादी जो है 20% से ज़्यादा है। सर्वाधिक और सबसे कम लिंगानुपात वाला धर्म कौन कौन सा है, तो सबसे ज़्यादा लिंगानुपात ईसाई धर्म में है, सबसे मतलब लड़कियाँ ज़्यादा हैं इसमें, और सिख में जो है सिख धर्म में सबसे कम लिंगानुपात है। यूपी की कार्यशील जनसंख्या कितनी है 2011 के हिसाब से, तो 32.9%। कुल स्लम आबादी कितनी है यूपी की, तो 3.12%। स्लम आबादी वो होती है जो झोपड़पट्टी वगैरह में रहती है, तो 3.12%। और देश में किस नंबर पे है, तो फोर्थ नंबर पे है स्लम आबादी में। पहले नंबर पे महाराष्ट्र आता है, सेकंड पे आता है आंध्र प्रदेश, थर्ड पे पश्चिम बंगाल, फोर्थ पे यूपी। सर्वाधिक स्लम आबादी वाला जिला की बात करें केवल यूपी में तो मेरठ है, मेरठ में सबसे ज़्यादा स्लम आबादी है। फिर आगरा का नंबर आएगा, फिर कानपुर, फिर लखनऊ। तो ये इतनी चीज़ें इंपॉर्टेंट थी, पूरा इसी में आपका कवर हो जाएगा, इसी को रिवाइज कर लीजिएगा एग्जाम के एक दिन पहले फिर से। और वीडियो पसंद आया हो, यूजफुल लगा हो तो लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ग्रुप ज्वाइन करने के लिए जो नंबर दे इस पर WhatsApp करके डिटेल्स ले सकते हैं। लास्ट टाइम के लिए जितने भी इंपॉर्टेंट नोट्स हैं सब आपको एक ही जगह पर मिल जाएंगे। इसके अलावा जो टेस्ट वगैरह है सब उसी एक ही ग्रुप में मिल जाएंगे। इस नंबर पर WhatsApp करके डिटेल्स ले सकते हैं। Thank you so much for watching Breaktime Classes.